हलो एंड वेलकम एवरिवन आज हम पढ़ने वाले हैं क्लास एट का विपिन चौधरी लैपस ओफ मेमरी तो कहानी शुरू होती है विपिन चौधरी से विपिन चौधरी रेगुलर्ली विजट करा करते थे काली चरन का बुक्शॉप यह जो बुक्शॉप थी यह नियर न्य पूर रहा है या फिर अब्जर्व कर रहा है मतलब देख रहा है जैसे ही वो पीछे मुड़ते हैं वो देखते हैं कि एक इनसान उनकी तरफ देख रहा है और ये इनसान उन्हें देखकर स्माइल करने लग जाता है वो इस इनसान को देखके काफी ज़्यादा हो जाते हैं क्योंकि विपिन बाबु इस इनसान को नहीं पहचान पाते हैं अब जो विपिन चौधरी हैं इन्हें हमने विपिन बाबु भी बोला है जो विपिन बाबु होते हैं वो इस इनसान को नहीं पहचान पाते हैं ये जो इनसान था ये जो आदमी था ये विपिन बाबू बोलते हैं कि यार देखो आपको कोई गलत फहमी हुई है अब ये जो इनसान होता है इसका नाम होता है परिमल खोश तो वो परिमल खोश को बोलते हैं कि देखिया आपको कोई गलत फहमी हुई है मैं वो नहीं हूँ इनसान जो राची में आया था विजिट करने के ल होते हैं मतलब वो ऐसे देख रहे होते हैं un 거기 तरफ इनको ऐसे बताते हैं कि देखो ऐसा है तो ऒखोर रही नहीं सकता कि आप भूल रहे हैं और फिर यहां पर जो घोष्ट ने अपनी नी को injured कर लिया था और वहां पर जो घोश थे यानि कि मैं था मैं आपकी मदद करने के लिए आया था आप एक दिनेश मुखर जी नाम के इंसान को भी जानते हो राची के अंदर जो कि उस समय पर आपके साथ थे तो विपिन बाबु काफी ज्यादा surprise हो जाते हैं क यहां पर जो मिस्टर घोश थे परिमल घोश थे यह बहुत ज्यादा श्यादा थे कि विपिन चौदरी उन्हें जानते हैं और वह यह भी बताते हैं कि विपिन चौदरी क्या आपको याद नहीं है कि आप एक बंगलो के अंदर रहे थे जिसको आपने क्राय पर लिया था उस बंगलो के अंदर आप मुखर जी मुखर जी जो थे वह आपके साथ उस बंगलो के अंदर नहीं रहे थे मुखर जी अपनी सिस्टर के साथ रहे थे जो दिनेश मुखर जी थे वह अपनी सिस्टर के साथ रहे थे अब यह दिनेश मुखर जी कौन है दिनेश मुखर जी ऐसे समझ लो शायद विपिन बाबु का उस समय का कोई दोस्त होगा जो कि राची में ही रहता होगा तो यहां पर जो परिमल घोशते वो ऐसा बोलते हैं कि विपिन बाबु आपने तो एक क्राय के बंगले में रहते थे और जो दिनेश मुखर जी थे वो अपनी सिस्टर के सा जाते थे और इस बैक के अंदर बहुत सारी बुक्स होती थी तो जब भी आप कहीं गूमने जाते थे अपने साथ एक बैक को हमेशा लेकर जाते थे अब जो बिपिन बाबु थे यह काफी ज़्यादा कन्फ्यूज हो जाते हैं यह सोचते हैं कि यार इसको इतनी सारी सीक्र गोश ने बुला जिस समय आप आए थे उस समय अक्टूबर का समय था अब बिपिन बाबु जो थे वो अक्टूबर 1958 के अंदर अपने एक दोस्त के पास रहते थे जो की कानपूर में था तो वो तो इस चीज़ को लेके शौर थे वो बोलते हैं कि देखो मैं तो कानपूर म होगे लेकिन मैंने आपकी मदद करी थी आप वहां पर अपने दोस्त के साथ रहे थे वो यह बोलते हैं कि विपिन बाबु एक दिन आप मुझे बता रहे थे कि कैसे आप अकेले रहते हो विपिन बाबु आपने यह भी बताया था कि आपकी जो वाइफ है उनकी डैथ हो ग मेरी घर की important बाते यह कैसे जानता है घोश जो था वो अभी भी काफी ज़्यादा surprise में था कि विपिन बाबु अभी तक उसको नहीं पहचान पाए विपिन बाबु भी बहुत confused थे क्योंकि वो घोश को याद ही नहीं कर पा रहे थे कि ऐसे किसी person से वो मिले थे घोश नाम क विपिन बाबु doubts अब विपिन बाबु के दिमाग के अंदर भी doubt आने लगता है विपिन बाबु अपने driver सीता रवन से बोलते है कि मुझे drive करो by the ganga he regretted having paid any heed to the ghost और उन्हें काफी बुरा लगने लग जाता है वो यह सोचते है कि यार मैंने गलती कर दी इस घोश नाम के ब haunted him बार बार उनके दिमाग में वही चीज चलने लगती है जो घोश ने जो mr. परिमल घोश ने विपिन बाबु को बताई थी बार बार वही चीज उनके दिमाग में चले जा रही थी वो सोच रहे थे किया मैं वागई में राची गया था लेकिन उस समय तो मैं दूसरी जग कुछ जानता है for the first time a slight doubt came to his mind तो जो उनके दिमाग के अंदर पहली बार एक doubt आने लगा उनको ऐसा लगता है कि क्या मेरा दिमाग खराब हो रहा है suddenly he thought of writing to हरिदास बागची जो कि उनका होस था कानपूर में तो मतलब इन्होंने क्या करा एक letter लिखने का सोचा जो कि इनका होस था मतलब जिसके याँ पर ये ठैरे थे हरिदास बागची के याँ पर उसको तो इन्होंने एक letter लिखने का सोचा लेकिन अच्छानक से फिर ने नहीं गए थे तो अब बिचारे विपिन बाबू बहुत जादा confused हो गए थे विपिन बाबू दुबारा से कोशिश करते हैं कि मैं अब इस चीज को confirm करने वाला हूं लेकिन कैसे confirm करेंगे विपिन बाबू इस चीज को थोड़ी देर पहले परिमल घोश ने बोला था कि उन कोट का निशान होता है अब बिपिन बाबू और ज्यादा confused हो जाते हैं फिर उन्हें याद आता है दिनेश मुखर जी घोश ने ये बोला था कि जो दिनेश है वो उस समय राची में ही था जबाब बिपिन बाबू वहां पर थे तो यहां पर वो सोचते हैं कि मैं ऐसा करता हूँ कि मैं उसके पास चले जाता हूँ और दिनेश मुखर जी से पूछ लूँगा कि क्या मैं वाकई में राची आया था लेकिन बिपिन बाबू के दिमाग में फिर एक सवाल आता है कि अगर मैं दिनेश मुखर जी से जाकर ये पूछता हूँ कि मैं राची में आया था नहीं आया था तो दिनेश मुखर जी मेरे बारे में क्या सोचेगा वो ये बोलेगा के विपिन बाबू तुम तो बहुत भुलकड हो या तुम्हारी तो यादाश कमजोर हो गई आफ्टर ओल विपिन बाबू ये जानते थे कि मैं कभी भी राची नहीं गया तो दिनेश जो है उनकी इस बात को सुनकर ये बोलेगा के अरे तुम तो पागल हो गए हो लगता है विपिन बाबू तुम तो ख्याली प्लाव बना रहे हो और विपिन बाबू को ये भी पता था कि जो दिनेश मुकर जी है वो उनका वेल विशर नहीं है मतलब कि दोस्त नहीं है उनका अच्छा या फिर भला नहीं चाहता विपिन बाबू काफी ज़्यादा बैटर फिल करते हैं जब वो अपने घर पर आते हैं लेकिन जब डिनर के बाद वो अपने नए ओफिस के अंदर जाते हैं तब वो एक चीज़ को फिल करते हैं कि उनके नए ओफिस के अंदर वो रास्ता भुल गए अपने ओफिस का दुबारा से विपिन बाबु के धिमाग में वही ख्याल आने लगते हैं उनको ऐसा लगता है कि भाई मेरी जो यादाश है वो कमजोर होती जा रही है तो वो डिसाइड करते हैं कि मैं कॉल करने वाला हूँ दिनेश मुखर जी को और उसको कॉल करके फोन पर पूछने वाला हूँ कि क्या मैं वाकई में राची गया था या नहीं गया था तो वो अपने फ्रेंड को कॉल करते हैं जिसका नाम होता है दिनेश मुखर जी और उससे पूछते हैं दिनेश मुखर जी कनफर्म कर देता है ये बात सुनके बोलता है हाँ हाँ विपिन बाबू आप गए तो थे राची आप आये तो थे याद नहीं आपको आप भूल गए मेरे साथ ही तो थे अब विपिन बाबू फोन को काट देते हैं उनका दिमाग बिल्कुल खराब हो गया लंच भी नहीं करते वो टेंशन के अंदर मिस्टर मुखर जी जी ने उन्होंने कॉल करा था उन्होंने सिर्फ और सिर्फ विपिन बाबू की और चिंताएं बढ़ा दी अब विपिन बाबू बहुत ज़्यादा टेंशन में थे विपिन बाबू जहां पर काम कर रहे थे मत विपिन बाबू चुन्नी लाल को जानते थे अब यह जो चुन्नी लाल था जो इनके यहां पर आया था विजिट करने के लिए यह चुन्नी लाल इनका स्कूल मेट था मतलब कि विपिन बाबू के साथ स्कूल जाय करता था चुन्नी लाल का थोड़ा सा खराब समय चल रहा था वो चाहता था कि विपिन बाबू अपने पास उन्हें जॉब दे दे उनको नौकरी दिलाने में हेल्प कर दे उनकी कमपनी में विपिन बाबू की जो कमपनी थी जहां पर वो जॉब करते थे वहाँ पर इस चुन्निलाल को भी job देनाथ है विपिन बाफू येचीज जानते थे कि वो कुछ भी नहीं कर सकते चुन्निलाल की help करने के लिए और ऐसा ही वो पता देते है चुन्निलाल को कि देखो देखो मैं तुमारी कुछ भी मदद नहीं कर सकता लेकिन जो चुन्नी लाल था वो बार-बार उनके पास आता रहता था उनसे पूछता रहता था के मेरी मदद कर दो, मेरी मदद कर दो बिचारे विपिन बाबू हर बार उसको मना कर दे तो ऐसा ही वो इस बार भी करते हैं वो अपने नौकर को बोल देता है कि देखो चुन्नी लाल को ये बोल दो कि वो आए ना कुछ हफतो बाद मुझसे मिलने के लिए आए लेकिन तभी अच्छानक से विपिन बाबू को ध्यान आता है कि मैं चुन्नी लाल से ही पूछ लेता हूँ बाबू के चैरे की तरफ ऐसे देख रहा हूए जैसे उसे विपिन बाबू खो लेकर काफी च़िनता है जो चुन्नी लाल होता है उनका दोस्ति उनके चैरे की तरफ तो सर्प्राइब को धिकता है कि मैं ही तो आया था आपको रेल्वे स्टेशन पे छोड़ने के लिए राची के लिए तो विपिन बाबू की हेल्थ के लिए वो बहुत जादा आपका दिमाग तो इतना तेश था यादाश इतनी तेश थी आप इतनी सी बात को भूल गए मैं आपको छोड़ने गया था राची के लिए विपिन बाबू बोलते है कि इतना सारा ओफिस का हार्ड वक करने की वज़ा से शायद यह हुआ है चुन्नी लालू ने बोलता है कि एक स्पेशलिस्ट यानि की एक अच्छे डॉक्टर से बातचीत करो शायद वो तुम्हारा इलाज कर दे जो स्पेशलिस्ट होता है विपिन बाबू फिर स्पेशलिस्ट को कंसल्ट करते हैं विपिन बाबू एक स्पेशलिस्ट के पास जा जो डॉक्टर था वो भी इनकी बाते सुनकर काफी जादा उसका भी दिमाग खराब हो जाता है वो बोलता है कि ये तो बड़ा ही अन्यूजवल सा केस है ये तो बड़ी ही अजीब सी घटना बता रहे हैं आप विपिन बाबू ऐसे तो यादास जाती नहीं आपको सारी चीज कि उसे ही आप भूल रहे हो तो ऐसा कैसे हो सकता है येट ही वास सम्हाव कंवेंस्ट ऑफ हैविंग बीन देर तो यहां पर जो विपिन बाबू थे वो अब यह मानने लगे थे कि मैं वाकई में राची गया था डॉक्टर उन्हें सजेस्ट करता है कि ऐसा करो विपिन अबू ट्रिप लेते हैं टू राची डॉक्टर की सला मानकर वो राची जाते हैं जब वो रेलवे स्टेशन पर उतरते हैं राची के तो उन्हें वहां की चीज़ें देखकर एक चीज फील होती है कि मैं वाकई में पहले इधर कभी भी नहीं आया फिर उन्हें लगता है श जगा पर जाते हैं जहां पर आपको याद है शुरू शुरू में जहां पर उनको चोट लगी थी यह बताया था किसने बताया था उन्हें यह चीज उनको बताई थी परिमल घोश ने तो अब यह उस जगा पर जाते हैं जहां पर परिमल घोश ने बताया था कि इन्हें चो को एक इनसान जमीन पर पढ़ा हुआ दिखता है यह जो इनसान था जो की जमीन के उपर पढ़ा हुआ था unconscious मतलब की जमीन के उपर बेहोश पड़ा हुआ था ये थे विपिन बाबु विपिन बाबु को जब होश आता है तब उनके मुँसे कुछ शब्द निकल रहे होते हैं वो होते हैं I am finished there is no hope left मैं तो अब खतम हो गया कोई भी उमीद नहीं बची मतलब अभी भी विपिन बाबु को ये चिंता थी कि उनकी यादाश अब बिल्कुल खतम हो गई और अब कोई भी उमीद नहीं बची उनको बचाने की विपिन बाबु is cured अगली सुबह जब वो कॉलकता के अंदर आते हैं तब वो बहुत तूटे हुए इंसान थे मतलब अब बिल्कुल अंदर से वो तूट गए थे बहुत उन्हें बुरा लग रहा था कि देखो मेरी आदाश तो बहुत खराब हो उनको ये चिंता सता रही थी कि मैं अब कहीं पागल ना हो जाओं और मुझे asylum यानि की पागल ख आते हैं अपने सर पर एक आइस बैग रखकर थोड़ा सा ठंडा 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 जैसे अपने पट्टी टाइप देखे इसी टाइप से एक आइस बैग आता है उसे रखके लेट जाते हैं अचानक से विपिन बाबु का नौकर आता है एक envelope के साथ है इस envelope के अंदर एक letter होता है यह letter लिखा होता है चुन्नी लाल, चुन्नी लाल ने अपने letter के अंदर लिखा होता है सारी वह चीजें जो कि उसे बुरी लगती हैं विपिन बाबु के बारे में अपनी पूरी bitterness को सारा जो बी उसका कड़वा पन था यानि कि बुरी चीजें थी, वह सारी चीजें वह लिखते था वो बोलता है कि विपिन बाबु तुम्हारी जो मेमरी है वो बिल्कुल ठीक है ये पूरा का पूरा मेरा ही प्लैन था कि तुम्हें मैं ऐसा बुरा फील कराऊं वो विपिन बाबु को बोलता है कि ये एक तरीके का प्रैंक था यानि की जोक था तुम्हारे उपर क्या आप अपने दोस्त के उपर कभी ऐसा जोक प्लान कर सकते हो तो कमेंट जरूर करना अब यहाँ पर तो चुन्नी लाल ने एक प्रहंक यानी की जोक कर दिया था विपिन बाबू के ओप वो बोलता है कि यह पूरा प्लान मैंने मिस्टर गोश और दिनश मुकर जी की हेल्प से एक्जिक्यूट करा है विपिन बाबू को अब यह पता चल गया था कि उनकी मेमरी खराब नहीं थी उनको सारी चीजे अच्छे से ध्यान थी और वो बिमार भी नहीं थे यह तो उस चुन्निलाल ने चाल चली थी विपिन बाबू जब डॉक्टर को अपने पास आता हुआ देखते हैं तो वो डॉक्टर चंदरा को बोल देते हैं कि देखो डॉक्टर साहाब मैं तो जब उदर गया ना राची तब मुझे सब याद आ गया राची के रेलवे स्टेशन पे पहुशते ही मुझे सब याद आ गया लेकिन बिपिन बाबू ऐसा जूट क्यों बोलते हैं डॉक्टर चंदरा से वो जूट इसलिए बोलते हैं ऐसा उनको सच्चा है इसलिए नहीं बताते हैं चंद्रा को कि डॉक्टर चंद्रा सुचेंगे कि अरे विपिन बाबु को देखो उसके दोस्तों ने कितने अच्छे से बेवकूफ बना दिया तो अपनी इज़त बचाने के लिए वो डॉक्टर चंद्रा से जूट बोल देते हैं कि अब उनकी यादाश वापस आती है वो बोलते हैं कि देखो मुझे आना कुछ दवाई चाहिए दर्द की वह आप मुझे दे दो और इसलिए मैंने आपको बुला है तो डॉक्टर चंद्रा बोलते हैं ठीक है और यहां पर वो यह भी बताते हैं कि मैं राची में गिर पड़ा था और इस वज़े से मेरे जो हिप से वहां पर दर दो रहा है इस वज़े से मुझे आपसे दवाई चाहिए तो डॉक्टर चंद्रा उसको दवाई दे देते हैं यहीं पर हमारा चैप्टर खतम होता है आई होप स्टुडेंट्स आपको अच्छे से चैप्टर समझते हैं चैनल को सब्सक्राइब करो सब्सक् पढ़ाई करी है तो इन नोट्स के थूँ आप इतने बड़े चैप्टर को बहुत ही शॉट में रिवाईज कर सकते हो देखो कितने शॉट में मैंने मनाई हैं यह नोट्स साथ ही में आप कमेंट करो आप कमेंट करना यह जरूर बताना कि क्या आप अपने दोस्ते ओपर ऐ आपके पर ऐसा प्रैंक कर रहा है So thank you so much for watching this video See in the next video, bye bye till then Manu से ग्यान लेते रहो